2024 lok sabha chunav की सरगर्मी काफी जोरों पर है, लेकिन इस बीच जो अभी सबसे ज्यादा चर्चा का विषय बना हुआ है वो पूरे बिहार में पवन सिंह चर्चा का विषय बने हुए हैं। पवन सिंह ने अपने ट्विटर के हैंडल से जैसे ही अनाउंसमेंट किया कि वो काराकाट लोकसभा से निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे, वैसे ही बिहार के और पूरे भारत के lok sabha chunav में सरगर्मी तेज हो गई है। हम इस बात को लेकर के पवन सिंह के गांव बड़हरा के जोकहरी में आए हैं और हमारे साथ बात करने के लिए पवन सिंह के गुरुजी सह उनके चाचा साथ में हैं, तो चाचा जी कैसे आशीर्वाद देंगे, इन सब चीजों पर बात करते हैं। किस तरीके से घर के लोग प्लानिंग कर रहे हैं मदद करने का, कैसे क्या करेंगे?
घर के लोग के प्लानिंग करे के बा एकदम माने मदद करे के बा तो मैं प्लानिंग का करे के बा।
हम्म।
सब जगह घूमल जाई जाइल जाई। घर परिवार के जा जितना अपन सर्किल बा सब लोग जाई घूमी।
काराकाट लोकसभा क्षेत्र से जैसे वो चुनाव अनाउंसमेंट किए तो आप लोग के बीच मन में क्या आया, आरा से क्यों नहीं लड़ेंगे, ये सब चीजें कुछ मन में आया?
ना मन में का आवे के बा जहाँ से उनकर इच्छा भइल जहाँ से मन गवाही दिलस तहाँ से लड़े के बा। बिहार में कहीं से कहाँ के आदमी कहाँ से खड़ा होला ओकर तो कोनो ई नइखे कि जैसे केहू खड़ा होई आरा से ना खड़ा भइल उनकर अच्छा लागल उजवे से।
हम्म। हम्म।
हमने के आदमी पहले से प्रेरित करते रहे कि आइए आप मेरे क्षेत्र से आइए मेरे क्षेत्र से तब भइल कि भाई उजे से खड़ा होकर
माने काराकाट के अलावा और जगह से भी डिमांड आ रही थी यहाँ से
आ रही थी लेकिन अच्छा लागल उजवे।
काराकाट से।
हम्म।
तो इस बीच में उनसे बातचीत भी हुई थी चुनाव को लेकर,
बिल्कुल बिल्कुल आने वाले हैं एक आध दिन में आएंगे तो हम लोग जाएंगे।
तैयारी शुरू कर दिए गए।
बिल्कुल तैयारी है।
अ, तो क्या लगता है कि वहाँ पर जो पहले से दो उम्मीदवार हैं, एनडीए से उपेंद्र कुशवाहा है, माले हैं,
जी देखिए अपना काम करना चाहिए उम्मीदवार उससे क्या मतलब है। हम किसी के विषय में कुछ नहीं हम अपना काम जानते हैं हम अपना कर्म करेंगे अपने लिए कर्म करेंगे।
निर-,
हम किसी के विषय में कुछ नहीं कहते हैं।
निर्दलीय बन करके प्रत्याशी उतरेंगे, ये सब चीजें आप लोग जानते हैं।
निर्दलीय तो कतना इतिहास बा निर्दलीय से जीते के कतने लोग के।
बीजेपी के भी काफी लोकप्रिय नेता थे पहले पवन सिंह।
हाँ तो मन ना मिलल आप हट गए बीजेपी से। आप अगर मान सम्मान नहीं दीजिएगा तो हम आपके पीछे पीछे दौड़ने वाले में से हैं। आप चाहे जो कुछ भी हो हम अपना मान सम्मान से जीते हैं।
घर परिवार का ऐसा भी इच्छा था क्या कि पवन सिंह आरा लोकसभा से सांसद बने?
बिल्कुल नहीं मुझे काराकाट पसंद है काराकाट से अनाउंस हुआ है तो काराकाट से लड़ेंगे। सब जगह अच्छा है सब जगह अच्छा है।
तो पवन सिंह सांसद बनने जा रहे हैं।
एकदम बिल्कुल प्रयास तो यही रह गया हारिए ना हिम्मत भी सारिए ना हरि नाम मैं फार्मूला जानता हूँ। अपना कर्म कीजिए भगवान फल देंगे।
उनके बारे में कहा जाता है कि आप उनके गुरु जी रहे हैं, संगीत के गुरु जी रहे हैं, अब राजनीति में कैसे मदद करेंगे, ये जानना चाहते
राजनीति में मदद अब कहे के बा, हमार पवन खड़ा बने तो भी मदद के पूछे के बा।
सबसे ज्यादा कहा जा
उनका ले बेसी हमार मने ई रही प्रयास रही।
कहा जाता है कि सबसे करीबी कोई है तो आप घर में, घर के सदस्यों में आप हैं, आपसे ज़्यादा लगे।
सब कोई उनकर करीबी बा, सब कोई के माने ले, सब कोई के माने ले, उनका खातिर उन्नीस बीस के उन्हीं के।
तो ये पवन सिंह जी के चाचा हैं अजीत सिंह जी, जो उनके गुरुजी रह चुके हैं और उनके चाचा भी हैं। अब इनका आशीर्वाद एक बार फिर से उनको साथ मिलने जा रहा है और इनका कहना है कि एनडीए या माले से किसी से कोई फर्क नहीं पड़ता है, अपना कर्म करना है और चुनाव में, चुनावी मैदान में उतरना है, जनता जीत तय करेगी। local18 के लिए भोजपुर से गौरव सिंह।